तस्वीरों में दिखाई दे रहे इन पक्षियों की प्रजातियां धीरे धीरे कम हो रही हैं, जिसका कारण माना जा रहा है मानव जीवन का भौगोलिक परिवर्तन और खान पान। जिस तरह मनुष्य अपने भोजन के लिए पेड़ पौधों पर निर्भर है, उसी प्रकार से पेड़ पौधे पक्षियों के भोजन का भी मुख्य जरिया हैं। लेकिन समय के साथ वृक्ष घटते जा रहे हैं और पक्षियों के लिए भोजन के विकल्प कम होते जा रहे हैं। ऐसे में वन विभाग ने नायाब पहल करते हुए ऐसे उन पेड़ों का पौधारोपण करेगा जिनसे पक्षियों को खाना मिलता है। Forest range officer Pawan Kumar Bhankhad ने बताया कि Hansi रेंज में कुछ खास किस्म के पेड़ों को इस पर अधिक लगाने पर ध्यान दिया जा रहा है, जिनसे पक्षियों को निवाला मिलता है।
पक्षियों के लिए विशेष तौर पर हमने गुल्लर को बढ़ावा दिया है। गुल्लर पूरा साल हर पेड़ अलग अलग टाइम पे फल देता है और फल भी इसका काफ़ी अच्छा बड़ा होता है।
तो पक्षी भी खाते हैं इसके फल को।
इसको पक्षी भी खाते हैं, बंदर भी खाते हैं, पशु भी इसको खाते हैं और आदमियों के लिए भी ये गुणकारी औषधि का काम करते हैं।
और इसके अलावा सर और पौधे?
इसके अलावा पीपल है, पीपल में साल में 2 बार फ्रूटिंग आती है। आम है, नीम है।
नीम के जो नीमबोलियाँ जिसको हम बोलते हैं वो भी खाते हैं।
नीम की नीमबोलियों को पक्षी भी खा सकते हैं, पशु भी खाते हैं और आदमियों के लिए भी ये औषधि का काम करती है। आप खाओगे सीजन में तो कभी बीमार नहीं होगे।
तो इसका मकसद ये है कि जो पक्षी हैं उनको भी जैसे खाद्य पदार्थ जो उनके खाने की चीज़ें हैं वो कम होती जा रही हैं, तो उनको अपना जो खाना है वो मिलता रहे।
पक्षियों को पहले आदमी प्रोटेक्ट करते थे, अब की जो पीढ़ी है उसमें पक्षियों के प्रोटेक्शन का काम नहीं होता। लोग ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते इस बात पे भी उनके लिए क्या किया जाए। खेतों में आमतौर पे फसलें हार्वेस्ट करने के बाद उसको नष्ट कर देते हैं बचे हुए को। पहले पक्षी इसमें से दाना चुग लेते थे, तो इसलिए हमने विशेष प्रकार के पेड़ जैसे बड़, पीपल, गुल्लर, नीम, इन पे ज़्यादा फोकस किया कि ताकि पक्षियों को पूरे साल खाना मिल सके और उनका हैबिटेट बचा रहे। काफ़ी सारे पक्षी वो सिर्फ इसी पे डिपेंड करते हैं।
तो एक जो पक्षियों के लिए लाभदायक है खाने के लिए, उनके खान पान को देखें तो कितने पेड़ पौधे वन विभाग के द्वारा लगवाए गए यहाँ से रेंज में अप्रोक्सीमेट?
Hansi रेंज में एक्सपेरिमेंट हम 10,000 के आसपास पौधे हमने तैयार किए हैं जो सिर्फ पक्षियों के लिए ही काम करें।
लाभदायक।
आपको बता दें कि हरियाणा में करीब 600 पक्षियों की प्रजातियां पाई जाती हैं। इनमें से ज्यादातर पक्षी अपना भोजन पेड़ों से ही प्राप्त करते हैं। कुछ पक्षी पेड़ों के बीच या उन पर लगने वाले फलों को खाकर पेट भरते हैं। अगर Hansi की बात करें तो यहाँ पिछले एक साल के अंदर करीब 7% वृक्षों की संख्या कम हो गई है।
साल 2021 में जहां 2,23,535 पेड़ थे, बीते एक साल में 14,000 पेड़ कम हुए हैं और वर्तमान साल में 2,09,291 रह गए हैं। इतनी बड़ी संख्या में पेड़ों की संख्या घटने से ना जाने पर्यावरण असंतुलित होने के साथ ही ना जाने कितने पक्षियों का निवाला छिन गया है। हालांकि वन विभाग पौधारोपण पर जोर दे रहा है। Hansi फॉरेस्ट रेंज में ऐसे पेड़ों की संख्या कम हो रही थी, जिसके मद्देनजर वन विभाग ने इस बार करीब 17,000 ऐसे ही पेड़ों को लगाना है और इस साल 2 लाख पौधे लगाने का लक्ष्य रखा है। Hansi से संदीप सैनी, Punjab Kesari टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।